सो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ASS education के एक और बेहतर वीडियो में। आज की इस बेहतर वीडियो में आप सभी को कक्षा 10 और 12 में किस तरीके से इसे कहने का अर्थ निबंध किस तरीके से लिखा जाए, ठीक, कि उसी के साथ महत्वपूर्ण ऐसे पॉइंट बताने वाले हैं जो कि आप इस पॉइंट को सीख जाएंगे तो आप चाहे कितना भी बड़ा इसे लिखना हो आप आसान तरीके से लिख सकते हैं। ठीक, तो पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और प्लीज़ चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक, तो आपको इसे इसी सात पॉइंट्स के अनुसार लिखना है ताकि आपको एग्जामिनर पूरे के पूरे नंबर दे दे। ठीक, तो हम चलिए बात करते हैं एक एक पॉइंट करके कि एक एक पॉइंट में किस तरीके से आपको इसे लिखना है। तो essay writing, how to write on essay, इसे किस तरीके से लिखें। ठीक, इसे मीन्स होता है निबंध, निबंध को किस तरीके से लिखें कि प्योर एग्जामिनर पूरे नंबर दे दे english में। ठीक, तो english में भाई आपके बोर्ड पेपर कल होने वाले हैं, तो आप इसी तरीके से इन सातों पॉइंट को याद कर लीजिएगा। ठीक, अब इसी सातों पॉइंट के अनुसार आप इसे लिखेंगे तो आपकी एग्जामिनर पूरे नंबर देगा। ठीक, तो सबसे पहला है कि एग्जाम जो आप लिखेंगे इसे, उसमें इन सभी सात पॉइंटों को ध्यान में जरूर रखिएगा कि इनसे बाहर आप कुछ भी और नहीं लिखिएगा, ठीक, ताकि आपके नंबर अच्छे से मिल जाएं। क्योंकि यह इसे जो आता है आपके कितने नंबर के आते हैं, तो 10 नंबर के आता है। ठीक, 10 मार्क्स के आते हैं, 10 नंबर का आता है, तो आप 10 नंबर आसान तरीके से क्या कर सकते हैं, पा सकते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ से है कि हमारा प्रश्न पत्र में दिए गए विषयों में से जिस पर अधिक जानकारी हो उसी पर निबंध लिखना चाहिए। ठीक, तो आपको, आपको पहला है कि निबंध आप विज्ञान पर, क्या विज्ञान का अभिशाप, विज्ञान पर यदि आपको अच्छी तरीके से आता है तो विज्ञान पर लिख दीजिए। ठीक, यदि आपको दूसरा आता है कि कंप्यूटर साइंस कि दैनिक जीवन में कंप्यूटर का किस तरीके से प्रयोग है, ठीक, तो कंप्यूटर पर यदि आता है तो आप कंप्यूटर पर लिख दीजिएगा। ठीक, कंप्यूटर पर लिख दीजिएगा। यदि आपको पर्यावरण प्रदूषण पर आता है तो पर्यावरण प्रदूषण पर लिख दीजिएगा। लेकिन लिखना क्या है कि पहले ही क्वेश्चन में कह रहा है कि जिस विषय पर अधिक जानकारी हो, ठीक, आपको जिस विषय पर अधिक जानकारी होगी उसी विषय पर लिखना है। ठीक, आपको आधा जानकारी विज्ञान पर है, आधी जानकारी कंप्यूटर पर है, और पूरी तरीके से आपको विज्ञान का मतलब कि सब आपके पर्यावरण प्रदूषण पर है, तो आपके पर्यावरण प्रदूषण पर है तो आप पूरी तरीके से पर्यावरण प्रदूषण पर ही निबंध लिख दीजिएगा। ठीक, अब दूसरा पॉइंट है ठीक, इस तरीके से पहला पॉइंट खत्म होता है। तो दूसरा पॉइंट है कि निबंध के विषय पर कुछ विचार करो और उस पॉइंट को कहीं नोट कर लो। ठीक, आप क्या कर लो कि नोट कर लो। ठीक भाई, आपको जैसे आपने विचार किया कि सबसे पहले क्या introduction, introduction, ठीक, डिक्शन लिखना है, introduction आपके परिचय। ठीक, आप निबंध के क्या लिखेंगे सबसे पहले परिचय, तो आप introduction हो गया। ठीक, ऐसे ही जितने भी पॉइंट करेंगे, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट करके, तो आप सबसे पहले उसे क्या कर लीजिए, कहीं आप साफ पेज में नोट कर लीजिए। ठीक, नोट कर लीजिए ताकि आपको बाद में फिर से दिक्कतें ना हो और उसी पॉइंट को उठाते चले जाइए और आप निबंध आसान तरीके से लिख लेंगे। ठीक, उस पॉइंट को कहीं नोट कर लीजिए और आसान तरीके से लिख सकते हैं। ठीक, अब तीसरा पॉइंट है कि यदि पॉइंट्स आपके निबंध को आउटलाइन, रूपरेखा, आउटलाइन कहने का रूपरेखा मतलब कि जहां पर आपको लगे कि यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है उसे क्या कर लेना है, उसके नीचे अंडरलाइन कर देना है। ठीक, अंडरलाइन कर देना है। और जब अंडरलाइन कर देंगे तो एग्जामिनर की सबसे पहले नज़र कहाँ पड़ेगी, उस आउटलाइन पर, रूपरेखा पर पड़ेगी। तो ठीक, आपको क्या कर देना है, यदि आप नीली पेन से लिखे हैं तो आपको आउटलाइन जो करना है उसे किस पेन से करना है, काली पेन से करना है। ठीक, बना देंगे। इस इन विचारों को क्रमबद्ध रूप से लिखेंगे। ठीक, अब जो उस आउटलाइन की जो लाइनें होंगी, ठीक, उसे आपको क्या करना है, क्रमबद्ध से लिखना है कि जो कि आपके क्रम बाई क्रम होंगे। ठीक, उसी के अनुसार लिखना है। ठीक, अब रूप क्रमबद्ध से लिखना है, एक पॉइंट पर एक पैराग्राफ बनाकर लिखना चाहिए जो ना तो अधिक बड़ा हो और ना ही अधिक छोटा हो। ठीक, कहने का अर्थ यही है कि एक पॉइंट मतलब कि आपको जैसे introduction आप देने वाले हैं, introduction आप निबंध पर introduction लिखने वाले हैं, तो उसमें क्या करना है कि एक एक पैराग्राफ होना चाहिए। एक पैराग्राफ कहने का अर्थ आपके दो से तीन लाइन उसमें होने चाहिए ताकि आपको ना अधिक बड़ा भी लगे और ना ही आपको क्या लगे, अधिक छोटा लगे। ठीक, तो इस तरीके से आपके अच्छे से नंबर भी मिल जाएंगे और उसके बाद आपके कई पेज में भी आपके क्या हो जाएगा, निबंध भी लिख सकते हैं। ठीक, अब चौथा है कि निबंध निर्धारित शब्दों में अधिक ना हो। निर्धारित शब्दों का कहने का अर्थ है कि आपके यदि 880 शब्द दिए गए हैं, सॉरी 80 शब्दों में दिया गया है, 80 वर्डों में लिखना दिया गया है, तो आप क्या कर सकते हैं, 100 शब्द में, अधिकतम 100 शब्द में लिख दीजिएगा और उससे अधिक ना होने पाए। कहने का अर्थ कि आप, आपको 80 शब्द में दिया गया था तो आपने 100 शब्द में लिख दिया तो वह गलत नहीं है। ठीक, लेकिन अब क्या करना है कि आपको सौ शब्द से अधिक आप दो सौ शब्द लिख दिए तो वह क्या हो गया, गलत हो गया। तो आपको निर्धारित जितने भी शब्द दिए रहेंगे, जितने भी शब्द होंगे, ठीक उसी के अनुसार लिखना है। अधिक शब्द लिखेंगे तो आपके क्या हो जाएंगे, नंबर कट जाएंगे। इन बातों को विशेष ध्यान रखना है, ठीक। तो भाई आपको इस बात को विशेष ध्यान रखना है कि आपके अधिक शब्द में नहीं लिखना है, ठीक। जितने कम से कम शब्द में हो सके उतने ही कम शब्द में, आठ अस्सी शब्दों में, सौ शब्दों में आप आसान तरीके से दो पेज ढाई पेज लिख देंगे तो आपके अस्सी शब्द सौ शब्द हो जाएंगे, ठीक। अब क्या करना है कि भाषा, पांचवा पॉइंट है, यहाँ से चौथा पॉइंट हो गया, तो पांचवा पॉइंट है कि भाषा सरल और प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। भाषा सरल कहने का अर्थ कि ऐसे शब्द का प्रयोग करें, ठीक, ऐसे शब्द का प्रयोग करें कि वे शब्द ना आपको भी कठिन लगे और ना ही क्या लगे, एग्जामिनर को भी कठिन लगे, ठीक। भाषा सरल और प्रभावपूर्ण होनी चाहिए, मतलब कि इस तरीके से होनी चाहिए कि वह लगे कि हाँ कोई निबंध लिखा गया है, ठीक। अब अनावास बातों पर कठिन शब्द न लिखें। अनावास बात मतलब कि आपके फालतू शब्द उसमें ना लिखें, ठीक, फालतू शब्द ना लिखें और कठिन शब्द ना लिखें। कठिन शब्द कहने का अर्थ कि आप इतने भी कठिन शब्द ना लिख दें कि आपको भी उसका अर्थ ना मालूम हो और एग्जामिनर को भी उसका अर्थ ना मालूम हो, ठीक। तो ऐसे शब्द लिखें कि जिसका अर्थ आपको भी मालूम हो और एग्जामिनर को भी मालूम हो, ठीक। अब यहाँ से छठा पॉइंट है कि वाक्य अधिक लंबे नहीं होने चाहिए, ठीक। भाई आप, हमने बताया यहाँ पर ना कि आप जितने भी पॉइंट लिखें, ठीक, उस पॉइंट को इस तरीके से लिखें कि उन पर अधिक शब्द न बने, ठीक। आपके सिर्फ दो से तीन पैराग्राफ ही बने और उसके बाद वह पॉइंट क्या हो जाए, एंड हो जाए, ठीक। तो इस तरीके से आप जब लिखेंगे तो एग्जामिनर भी खुश होकर आपको अच्छे अंक दे देगा, ठीक। अधिक लंबे नहीं होने चाहिए। स्पेलिंग या ग्रामनेस ग्रामकल त्रुटियां तथा पंचुएशन का ध्यान रखना चाहिए कि आपके जो स्पेलिंग हो, मीनिंग हो, ठीक, वो मीनिंग क्या हो जाए, अच्छे शब्दों में लिखी रहें और आप उसका अर्थ भी जानते रहें और एग्जामिनर भी उसका अर्थ जान जाए और त्रुटियां नहीं करना है कि उसमें काट पीट या फिर आपकी स्पेलिंग जो हो वो गलत हो, इस तरीके से आपको नहीं लिखना है। और पंचुएशन का आपको ध्यान में रखना है, ठीक। पंचुएशन भी जब ध्यान में रखेंगे तो आपके स्पेलिंग भी क्या हो जाएंगे, स्पेलिंग भी सही होंगे और अच्छे से आप ग्रामेशन त्रुटियां भी शुद्ध से लिख सकते हैं, ठीक। तो बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो यहाँ से सातवां पॉइंट है, छठा पॉइंट हो गया, तो सातवां पॉइंट है कि निबंध में ऐसे शब्द का प्रयोग न करें जिसका अर्थ ठीक से आपको भी ना पता हो, ठीक। जिसका अर्थ कहने का अर्थ, अब आप कोई introduction आप लिख रहे हैं, introduction में आपको यदि कंप्यूटर पर आप निबंध लिख रहे हैं, इसे लिख रहे हैं, तो आपको कंप्यूटर के बारे में नॉलेज ही नहीं है और कंप्यूटर की मीनिंग भी नहीं मालूम है, तो आप क्या करेंगे कि ऐसे शब्द ना लिखें, ठीक, जिसका अर्थ ठीक से आपको भी ना पता हो और एग्जामिनर को भी ना पता हो। तो ऐसे शब्द लिखिए भाई, ऐसे शब्द लिखिए ताकि आपको अच्छे नंबर भी मिल जाएं और एग्जामिनर को भी अच्छा लगे और आपको भी आसान सा पड़े और आसान से लिख सकें। ठीक, तो ऐसे शब्दों अर्थों का ना प्रयोग करें जो कि आप खुद ही ना जानते हो। ठीक, तो इस तरीके से आप जितने भी पॉइंट दिए गए हैं इन पॉइंटों का क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। तो जब याद कर लेंगे और उसके बाद इन्हीं पॉइंटों को विशेष में ध्यान रखते हुए करेंगे तो आपके पूरे के पूरे 10 नंबर मिल जाएंगे। ठीक, तो आपको बात क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गया होगा। तो इसे आप नोट कर लीजिए ताकि आपको कल इसे लिखने में कोई प्रकार की दिक्कतें ना हो। ठीक, तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए हो तो शेयर भी कर दीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो भाई चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।